एड़ोकेट महेंदर मैं आपको मिस्टर भोजंग के खून के इल्जाम में अरिस्ट करने आई हूँ आपके पास कोई सबूत? सबूतों का धेर है हमारे पास अंगिनत गवाँ हैं जिन्होंने आपको अपनी आखों से मिस्टर भोजंग का खून करते वे देखा है लगता है पूलीस आचकल आँख बाले अंधों पर आखे बंद करके भरसा करने लगी है चलिए चलो पूरे 21 आदमी गवाई दे चुके हैं के उन्होंने अपनी आखों से एड़ोकेट महेंदर को मिस्टर भुजंग का खून करते हूँ देखा है इतने गवाई की गवाई के बाद शक्ति कोई गुज़ाश नहीं रहती मिलोड इसलिए मैं अधालत से अपील करता हूँ कि मुल्जिम महेंदर को कम से कम फासी की सजा दी जाए अधालत से अधालत से लिए कोई गवाई या कोई दलील है मेरे पहले और आखरी गवाई आप हैं जड़ साब मेरी सफाई भी आप देंगे और मेरा फैसला करते वाग दलील भी देंगे कि मैं अधालत से जो कुछ कहना है शाफ साफ कहो मिलोड मुझे पर इज़ाम है कि कल दोपहर के तीन बज़े मैंने भुजंग का खून किया और ये सब 21 लोगों ने देखा है कल दोपहर के तीन बज़े आपने भी देखा कि मैं इसी आदालत में आपके सामने केस लड़ रहा था और गुस्से में आकर मैंने अपने ही कलाइन के मुँपर तमाचा मारा जिसके लिए मुझे इस आदालत से माफी मांगनी पड़ी और इस आदालत में उसका रिकॉर्ड भी मौजुद है पैसला कीजे मिलोड जिन लोगों ने मेरे खिलाफ गवाई दी है क्या वो सच बोल रहे है और अगर वो लोग सच बोल रहे है तो क्या अदालत का कल कर रिकॉर्ड जुद बोल रहा है जिस पर किसी और के नहीं खुद आपके साइन मौजू है ये सच है कि कल मिस्टर महेंड अदालत में मौजूद थे इसलिए अदालत मिस्टर महेंडर को भुजंग मर्डर केस से बाइज़त बरी करती है और पुलिस को सक्त हिडायत करती है कि जल से जल मुझरिम को पकड़ कर अदालत के सामने पेश करे मिस्टर सिंघानिया देख रहा है वही तुम हो वही मैं हूँ अदालत भी वही है जासे मेरी पत्नी का खून करके तुम लोग छूट कहते और आज भुजंग का खून करके मैं बाईज़त बरी हो गया हूँ आने वाला हर दिन तुम पर बहुत भयानक गुजरेगा महेंडर नहीं सिंघानिया आज के बाद आने वाला हर पल तुम दोनों के दिल की धरकन पर हथोड़ा बन कर परसेगा पहले तेरे इस कमीने कुछ से भाई को मारूंगा उसके बाद तेरा कफर तेयार करूंगा यह खाना किसने बनाया है माइसल सर्फ एनी प्रॉब्लम पर्दे का अंदर इंगलीश क्या ठोक रही है मुह से पर्दा तो हटा पर्दा चो हट गया तो लफडा हो जाएगा लफडा तो होका नहीं रहेगा आरे खोल तुम मैंने तुम्हें कहा था न कि यहां मत आना तुम्हारा कहा मानू या तुम्हारे दिल का जो हमेशा मसे याद करता है माय तुम्हें कोई याद बाद नहीं करता तो मेरे हाथ का बनावा खाना खाकर तुम्हारे दिल की घंटिक कभी नहीं बसी बख्वास मत कर शाया से सुरिया सुमन को मैंने बुलाया है क्यों तरफ शिपाल का जनम दिन है और सिंगानिया ने उसके इर्द-किर्द बहुत मस्पूत सेकूर्टी फेलाई है जिसे सिर्फ सुमानी तोड़ सकती है यह लड़की किसी काम की नहीं है जहां फॉलाद भी काम नहीं आता वहां कली काम आती है अपने खुस्न की चमक से दुश्मन को अंधा बनाती है आओ जानेमन यह दर्वाजा क्यों बंद करे हो डालिंग जानेमन तुम पे दिल का दर्वाजा खोलने के लिए ओ नो डालिंग बाहर तुम्हारे भाईया बादी गार्ड और महमान भरे पड़े हैं और मुझे बीड़ भाड में इस तरह से मिलना अच्छा नहीं लगता तो क् डालिंग आओ चलो तुम्हारे फामाउस पर चलते हैं उधर तनहाया ही तनहाया है और जब तक ची चाहेगा प्यार की शहनाई बचाते रहेंगे हां चलो अहां उधर से नहीं जानेमन पिछले दर्वाज़े से ओके चलो आओ जानेमन मैं शावर लेके आती हूं वीट फॉर मी डार्लिंग ओके डार्लिंग जल्दी आना डार्लिंग अब दिल की धड़कनों पर काबू पना बड़ा मुश्किल हो रहा है धड़कने बंध होने का वक्त आ गया है शिशुपाल महिंदर तू यहां कैसे आ गया मौत को आने के लिए बतानी पूछना पड़ता याद आए अदालत के बार मैंने तेरे भाई से कहा था यह अब शिशुपाल का नंबर है अंधे का तीर निशाने पर लग जाए तो उसे शिकारी नहीं कहते लंगडे तुने वो जंग को धोके से मारा होगा लेकिन मुझसे जंग करके तुन बच नहीं पाएगा समझें समझें नहीं, तुमा हैंदर नहीं हो सकता हाँ मैं महंदर नहीं सुरिया तेरी मौत बन कराया हो तेरी लाश किरा कर जाओंगा हाँ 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 हुआ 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 है करतher करतBER करत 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 मैंननननननननननननन! झाल! झाल! हलो हलो संगानिया मैं महिंदर बोल रहा हूं बोलो तेरे भाई का एक्सिडेंट नहीं हुआ उसे मैंने मारा है क्या है और अब तेड़ी बारी है महिंदर मैं तुझे जिन्दकी की जमीन से उखार कर भेग दूगा यह जो करना वो तो तुन्हें करी लिया अब मेरी बारी है अब मेरी बारी है सिंगानिया मैं नहीं छोड़ूगा तुझे मैं आ रहा हूं महिंदर मेरी बाद कुनिये सर अब क्या सुनने है अब सुनने के लिए क्लिए क्लिए जिस भाई के लिए मैं लोगों के साल लटता रहा जिसके लिए लोगों के खून बरे कफ मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा आपको अपने हाथों को उसके खून से गंदा करने की कोई सरुवत नहीं मैं उसका बंदवस्त करूँगी क्या कर सकती हो तुम? मेरे पास कुछ ऐसे कातिल है जो इतने खामोशी से गर्दन काटते है कि मरने वाले को भी खबर नहीं होती